बच्चों, पिछले कुछ अध्यायों में हमने पूंजी निर्माण के बारे में जाना। बाजार की बहुत सारी परिस्थितियों को हमने देखा। हमने देखा कि उत्पादन की पूरी प्रक्रिया में पूंजी एक महत्वपूर्ण रोल अदा करती है। पूंजी के बारे में हमने देखा कि किस सभी व्यक्तियों की जो छोटी-छोटी बचतें होती हैं वो पूंजी निर्माण का साधन बनती हैं। एक व्यक्ति जो आय प्राप्त करता है उसका पूरा का पूरा हिस्सा वो उपभोग पर व्यय नहीं करता, उसमें से कुछ राशि को वो बचा के रखता है। ये बची हुई राशि धीरे-धीरे जमा होकर पूंजी का रूप ले लेती है। ये तो हमने बात की भौतिक पूंजी की। आइए अब देखते हैं मानव पूंजी क्या है और क्या है मानव पूंजी का निर्माण, इसकी अवधारणाएं क्या है, किस तरह से मानव पूंजी का निर्माण किया जाता है। तो सबसे पहले चलते हैं मानव पूंजी के अर्थ पर। मनुष्य भी उत्पादन का एक महत्वपूर्ण साधन है। वास्तव में जब हम उत्पादन के कई साधनों की बात करते हैं, अर्थशास्त्र में हम मुख्य रूप से पांच साधनों की बात करते हैं: श्रम, पूंजी, संगठन और साहस। यहाँ पर हम देखते हैं कि श्रम का काम करने वाला व्यक्ति श्रमिक होता है, यानी कि मानव होता है। पूंजी लगाने वाला व्यक्ति पूंजीपति होता है, यानी कि मानव होता है। संगठन का कार्य करने वाला व्यक्ति संगठन करता होता है। बहुत से लोग, बहुत से मनुष्य होते हैं। साहसी जो होता है वो कोई व्यक्ति होता है। कुल मिलाकर एक मानव, एक व्यक्ति ही ऐसा है जो इन उत्पादन के पांच साधनों में नियोजित होता है। तो मानव पूंजी अपने आप, आप में एक महत्वपूर्ण अवधारणा है। अब इसके निर्माण की हम बात करते हैं, इसके अर्थ की हम बात करते हैं कि क्या है मानव पूंजी। तो मनुष्य के अंदर अपने आप में बहुत सारे कौशल होते हैं, बहुत सारी क्षमताएं होती हैं। उसके बाद जब वो आ, समझदार होता है, जब वो आ, अपने आप योग्यता का अपने अंदर विकास करने लगता है, तो उसके अंदर बहुत सारी योग्यताएं भी आ जाती हैं। कुछ योग्यताएं उसको शिक्षण के द्वारा मिलती हैं, आ, कुछ कौशल उसको प्रशिक्षण के द्वारा मिलते हैं, आ, कुछ प्रतिभाएं कई व्यक्तियों में जन्मजात होती हैं, लेकिन ज़रूरत होती है इन प्रतिभा, इन योग्यता, इन कौशलों को निखारने की, उभारने की और कुल मिलाकर सबसे पहले पहचानने की।
तो जब इन मनुष्य के अंदर जो योग्यता है उसको निखारा जाता है, उनकी क्षमता को निखारा जाता है, उनके कौशल का विकास किया जाता है, उनके अंदर जो प्रतिभाएं हैं उनको पहचाना जाता है, उनका विकास किया जाता है, फिर मनुष्य जो होता है वो पूरे की पूरी अपनी क्षमताओं को विकसित करता हुआ एक दक्ष प्राणी, हर जिस फील्ड में उसको नॉलेज है, जिस फील्ड में उसको रुचि है, उसमें जब वो दक्ष हो जाता है तो हम कहते हैं कि हमने मानव पूंजी का निर्माण किया। वो मनुष्य जो बहुत योग्य हो गया, कुशल हो गया, दक्ष हो गया, जिस जो क्वालिटी उसके अंदर थी वो हमने पहचानी, उसको उभारी, तो हम कहते हैं कि हमने मानव पूंजी का निर्माण किया। यानी वो मनुष्य जो दक्ष हो गया, जो कुशल हो गया, जो प्रशिक्षित हो गया, वो मानव पूंजी हो गया। और हमने इसकी दक्षता इसमें लाने में, कार्यकुशलता लाने में, इसकी योग्यता को पहचानने में जिस प्रक्रिया को अपनाया, जो कार्य किया, वो कार्य हो गया मानव पूंजी निर्माण का कार्य। तो कुल मिलाकर हम यहाँ पर मानव पूंजी निर्माण के लिए एक सीधी सीधी बात ये कह सकते हैं कि जिस प्रकार हम भौतिक रूप से पूंजी निर्माण के लिए छोटी-छोटी बचतों को जमा करते हैं, इकट्ठा करते हैं या कहीं ना कहीं उसको विनियोजित करते हैं और फिर एक समय के बाद वो बड़े पूंजी के रूप में हमको प्राप्त हो जाती है, ठीक उसी प्रकार मानव के भीतर की योग्यता, उसकी क्षमता को पहचानते हुए जब हम उसका विकास करते हैं तो कुछ समय के बाद वो इतना विकसित हो जाता है, इतने अच्छे से हर चीज़ में वो दक्ष हो जाता है कि कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि हमने मानव पूंजी का निर्माण अब कर लिया है। मानव पूंजी के निर्माण के लिए अगर हम बात करें तो ये कह सकते हैं कि जिस प्रकार पूंजी जितनी अधिक होगी उतना ही हम अच्छा उत्पादन, उतने ही श्रेष्ठ किस्म के हम कच्चे माल, उतने ही श्रेष्ठ किस्म के हम जो संसाधन है अन्य, उसको हम क्रय कर पाते हैं। ठीक उसी तरह हम ये मानते हैं कि मानव जितना अधिक कुशल होगा, जितना अधिक क्षमतावान होगा, जितना अधिक दक्ष होगा, उतना ही वो उत्पादन में अपना सहयोग देगा। एक बार फिर से हम उत्पादन के इन साधनों को मानव से संबंधित करके अगर देखते हैं और बात हम करते हैं कि श्रमिक जो है वो एक मानव है। अब अगर श्रमिकों की कार्यकुशलता को और अधिक बढ़ा दिया जाए, उनकी दक्षता को और अधिक बढ़ा दिया जाए, दूसरी बात अगर श्रम विभाजन को अपना लिया जाए, यानी कौन से श्रमिक किस कार्य के योग्य हैं, उनकी दक्षता किसमें है, उनकी क्षमता कितनी है, या हम कहें कि उनकी रुचि कितनी है, उनको रुचि के अनुरूप अगर कार्य का विभाजन कर दिया जाए, उनको प्रशिक्षित कर दिया जाए, तो वो एक ऐसी मानव पूंजी के रूप में उभरेंगे कि वो उत्पादन के कार्य में अपना श्रेष्ठतम सहयोग दे पाएंगे।
वैसे ही अगर हम बात करें संगठन की, तो संगठन के जो लोग हैं, जिसके अंदर हम देखते हैं कि प्रबंधकीय क्षमता वाले, प्रबंधकीय दक्षता वाले और विपणन की दक्षता रखने वाले और ऐसे ही ऑफिस से रिलेटेड जो कार्य होते हैं उनको करने वाले व्यक्ति जो होते हैं, उनको अगर हम समय-समय पर प्रशिक्षित करते रहे, उनकी कार्यकुशलता में अगर हम वृद्धि करते रहे, तो वो एक ऐसे मानव पूंजी निर्माण के रूप में उभरते हैं जो उत्पादन में अपना महत्वपूर्ण सहयोग देते हैं। तो कहीं ना कहीं उत्पादन के ये जो सभी साधन हैं वो मानव के रूप में, मानव से ही संबंधित हैं। अब हमको ज़रूरत है मानव पूंजी के रूप में इनका निर्माण करने की, इनका विकास करने की या इनकी जो कार्यकुशलता है उसको निखारने की। यही हम देखते हैं कि एक हमारा दृष्टिकोण बन जाता है। जब हम मानव पूंजी की बात करते हैं तो एक दृष्टिकोण विकसित हो जाता है। क्या-क्या दृष्टिकोण, कौन-कौन से व्यूज हैं जिनको ध्यान में रखते हुए हम मानव पूंजी निर्माण की बात करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं कि योग्यता के अनुरूप विकास होना चाहिए, यानी जिस व्यक्ति को जिस कार्य में योग्यता हासिल है। कोई व्यक्ति ऐसे होते हैं जो प्रबंधकीय कार्य में बहुत अच्छी उनकी योग्यता होती है, जैसे आप देखते होंगे कि एमबीए वाले जो है मैनेजमेंट का जिन्होंने कोर्स किया हुआ है, उन्होंने हालांकि सैद्धांतिक रूप से मैनेजमेंट के का प्रशिक्षण प्राप्त किया हुआ है, लेकिन उनको और निखारना, उनकी योग्यता के अनुरूप उनको प्रशिक्षण देना, प्रशिक्षित करना, अलग-अलग व्यक्तियों को अलग-अलग योग्यता के अनुरूप प्रशिक्षण देना। दूसरा हम यहाँ पे कह सकते हैं कि जो ऐसे व्यक्ति जो संगठन का कार्य करते हैं, संगठनात्मक कार्य जो करते हैं, जिसके अंतर्गत अन्य ऑफिस के जो कर्मचारी हैं, क्लर्क हैं, मैनेजर हैं, सारे लोग इसके अंदर आते हैं। तो वो जो कार्य कर रहे हैं, जिस कार्य में वो दक्ष हैं, जिस कार्य में उनकी रुचि है, उसके अनुरूप उनकी योग्यता या दक्षता का विकास करना। वैसे ही हम एक बिंदु और ले सकते हैं कि विपणन क्षमता, ये केवल हम उदाहरण के तौर पर कह सक-, कह सकते हैं। ऐसे बहुत से विभाग हैं जिसमें बैठे हुए अलग-अलग व्यक्तियों की दक्षताओं का विकास मानव पूंजी निर्माण के अंतर्गत किया जाता है। विपणन से रिलेटेड जो व्यक्ति है फॉर्म में, जो मार्केटिंग का कार्य करते हैं, उनको समय-समय पर प्रशिक्षित करना, उनको मार्केट के बारे में जानकारी देना, उनको ये बताना कि कैसे वो अपनी वस्तु को उपभोक्ता तक पहुंचाए, कैसे उपभोक्ताओं को आकर्षित करें अपनी वस्तुओं को खरीदने में। तो इस कार्य के लिए उनको दक्ष बनाना, उनको कुशल बनाना। वैसे ही एक उदाहरण हम दे सकते हैं कि उत्पादन की प्रक्रिया में डायरेक्ट जो लोग उत्पादन की प्रक्रिया में लगे हुए हैं, जिसमें हम कह सकते हैं कि जो मशीन ऑपरेटर्स हैं, उत्पादन का कार्य जो कर रहे हैं, उनको प्रशिक्षित करना। और इसी तरह के बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट किसी भी उत्पादन की प्रक्रिया में हम देखते हैं, जिनको कुल मिलाकर सभी विभागों को मिलाकर फिर उत्पादन का कार्य हम करते हैं। तो इन सभी को उनकी रुचि, उनकी योग्यता, उनकी क्षमता के अनुरूप जिसमें भी उनको रुचि है, जिस कार्य को वो करना चाहे, उस कार्य में उनको दक्ष कर देना, कार्य कुशल कर देना।
एक तो ये दृष्टिकोण, और दूसरा है कि समय के साथ साथ प्रशिक्षित करना। ऐसा नहीं है कि मानव पूंजी निर्माण के लिए एक बार जो व्यक्ति उत्पादन के क्षेत्र में आता है उसको हमने प्रशिक्षण दे दिया और वो प्रशिक्षित हो गया, अब हमने मानव पूंजी का निर्माण कर लिया। जैसे हम भौतिक पूंजी का निर्माण करते हैं, भौतिक पूंजी जब हम जमा करते हैं, आवश्यकता होती है हम उसको खर्च कर लेते हैं निकाल के, और वैसे ही हम देखते हैं कि मनुष्य की जो क्रय शक्ति जो होती है, मुद्रा की जो क्रय शक्ति होती है वो भी धीरे-धीरे कम होती जाती है। वैसे ही बिल्कुल मानव पूंजी भी होती है, समय के साथ-साथ मानव पूंजी का भी ह्रास होते जाता है, डेप्रिसिएशन उसमें भी लगता है, क्योंकि लगातार दिन ब दिन आप देखते होंगे कि टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा विकसित हो जाती है कि समय के साथ-साथ मनुष्य को भी अपने अंदर दक्षता लाना, अपने अंदर अपनी योग्यता का लगातार विकास करते रहना ज़रूरी है। तो दूसरा दृष्टिकोण हमारा ये कहता है कि समय के साथ-साथ समय को ध्यान में रखते हुए क्या परिवर्तन हुए हैं सभी क्षेत्रों में, क्या बदलाव आए हैं सभी क्षेत्रों में, इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए प्रशिक्षित करना। जैसे कि हमने देखा कि बहुत पहले जो कार्य ऑफिस में हुआ करते थे उसमें कंप्यूटर का बहुत कम प्रयोग किया जाता था, टाइपिंग मशीनों का प्रयोग किया जाता था, लेकिन समय बदला और टाइपिंग मशीनों को कंप्यूटर ने रिप्लेस कर दिया। ये एक ऐसी अवस्था थी जबकि बहुत सारे व्यक्तियों को अपनी नौकरी भी गंवानी पड़ी, जिन्होंने अपने आप को अपडेट किया, अपनी क्षमता का विकास किया, जिन्होंने कंप्यूटर का ज्ञान हासिल कर लिया, वो तो वहाँ पर टिके रहे, लेकिन जो नहीं कर पाए या जिन्होंने नहीं करना चाहा उनको, उनके लिए बहुत समस्या हुई। तो एक ये भी बात ज़रूरी है कि व्यक्ति को, प्रत्येक व्यक्ति को, चाहे वो जिस फील्ड में भी है, अपने आप को टाइम टाइम पे उसको अपडेट करना बहुत ज़रूरी है। और अगर हम बात मानव पूंजी के निर्माण की करते हैं तो समय के साथ-साथ मानव पूंजी का निर्माण सतत एक प्रक्रिया है और लगातार समय की मांग के अनुरूप होता होते रहना चाहिए। वैसे ही एक दृष्टिकोण हमारा कहता है कि क्षमता के अनुरूप जिस व्यक्ति की जितनी क्षमता है उसको उस उतना ही प्रशिक्षित किया जाए। अगर हम एक सामान्य ज्ञान वाले व्यक्ति को की अगर हम बात करें, अगर हम एक मैनेजमेंट के स्टूडेंट की बात करें जिस जो एमबीए कर रहा है, और अगर हम एक ट्वेल्थ के स्टूडेंट की बात करें, तो दोनों की समझने की, सोचने की, कार्य करने की जो क्षमता होती है वो अलग-अलग होती है। अब अगर हमको उनको प्रशिक्षित करना है, उनको उनकी दक्षता का विकास करना है, तो दोनों का लेवल अलग-अलग है। तो यहाँ हमको ध्यान रखना है कि जब हम इस तरह की मानव पूंजी का निर्माण कर रहे हैं तो उनकी क्षमता के अनुरूप ही उनको प्रशिक्षण देना है।
ठीक उसी तरह हम बात करते हैं रुचि के अनुरूप। हमने पहले भी देखा कि जब हम श्रम विभाजन की बात करते हैं तो श्रम विभाजन का कार्य उसी समय सफल होता है जब श्रमिकों को उनकी रुचि, उनकी योग्यता के अनुरूप काम सौंपा जाता है। जिस व्यक्ति की जिस फील्ड में रुचि होगी, जिसको जहां इंटरेस्ट होगा, उसी कार्य को वो सीखने में रुचि रखेगा, उसी को वो समझने में रुचि रखेगा, आत्मसात करेगा। जिस व्यक्ति को रुचि नहीं है किसी चीज़ में, इंटरेस्ट अगर नहीं है तो उसको हम कितना भी प्रशिक्षण ले लें, कितना भी प्रशिक्षण उसको हम दे दें, लेकिन वो अपनी दक्षता का विकास नहीं कर पाएगा। तो प्रशिक्षण के दौरान इस बात का भी ध्यान रखना जरूरी है कि व्यक्ति को उसकी रुचि के अनुरूप ही प्रशिक्षित किया जाए। ठीक इसी प्रकार बाजार की मांग के अनुरूप किस तरह के व्यक्तियों की मांग है बाजार में, किस तरह की चीज़ें लोग लेना चाहते हैं, यूज़ करना चाहते हैं, और उस तरह की वस्तुओं के निर्माण में किन व्यक्तियों को नियोजित किया जाए। तो बाजार की मांग के अनुरूप बाजार की समय समय पर जो मांग में परिवर्तन होता है उसको भी ध्यान रखते हुए प्रशिक्षण का कार्य करना चाहिए। तो ये कुछ ऐसे दृष्टिकोण हैं जिनको ध्यान में रखते हुए जब हम मानव पूंजी का निर्माण करते हैं तो इसके आधार पर हमको इनको ध्यान में रखते हुए करना है। वैसे ही बात करते हैं प्रयास के स्तर की कि चाहे हमको उसको टेक्निकल नॉलेज देना हो, प्रशिक्षण देना हो, मैनेजमेंट से रिलेटेड कोई प्रशिक्षण देना हो या किसी भी चीज़ से, लेकिन प्रशिक्षण इनको प्रशिक्षित करने, इनकी दक्षता का विकास करने, यानी कुल मिलाकर मानव पूंजी का जब निर्माण करना हो तो प्रयास का जो स्तर होता है वो अलग-अलग होता है। अलग-अलग स्टेप बाय स्टेप हम देते हैं, किन-किन बिंदुओं को हम इसमें शामिल करते हैं। हालांकि इसके स्तर जो होते हैं स्टेप बाय स्टेप ये काफ़ी अलग-अलग क्षेत्रों के लिए अलग-अलग होते हैं, लेकिन ओवरऑल जो सभी क्षेत्रों के लिए काम आता है वो होता है तीन स्तर। एक तो सबसे पहले स्वास्थ्य पर ध्यान देना, फिर शिक्षा पर ध्यान देना और तीसरा प्रशिक्षण देना। हम पहले भी हमने देखा है कि स्वास्थ्यगत जो समस्याएं होती हैं ये कहीं ना कहीं जो व्यक्ति की दक्षता होती है, उसकी कार्य करने की जो क्षमता होती है, उसको प्रभावित करती है। हमने जाना है कि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क रहता है। अगर मेंटल कार्य करने वाला भी कोई व्यक्ति है तो वो तभी अपना कार्य अच्छे से कर पाएगा जब वो मानसिक रूप से स्वस्थ होगा, फ्रेश होगा, अच्छे मूड में होता है। आप खुद भी देखते होंगे कि जब आप कोई कार्य करते हैं आपका मूड बहुत अच्छा होता है तो आप उस कार्य को बहुत अच्छे से कर पाते हैं। लेकिन जब आपका मूड ख़राब रहता है तो कितना भी इजी, कितना भी आसान काम हो, आप उसको बार-बार गलत करते हैं, उस समय आप उस कार्य को करना नहीं चाहते। तो कुल मिलाकर दिमाग के साथ-साथ शरीर का स्वस्थ होना ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो किसी भी दक्षता को निखारने के लिए पहले तो स्वास्थ्यगत जो समस्याएँ हैं उसको दूर करना है, स्वास्थ्य में सुधार कैसे लाया जाए उसको देखना है। दूसरी बात यह देखनी है कि शिक्षित किया जाए, पहले तो उसको उसके संबंध में सैद्धांतिक शिक्षण दिया जाए, उसकी जिस भी फील्ड में वो काम करना चाहता है उसके मीनिंग को तो समझे पहले, फर्स्ट स्टेप उसके बारे में वो तो समझे, ये तो समझे कि उसको करने से उसको क्या लाभ होगा, क्या हानियाँ होंगी नहीं करने से। तो एक शिक्षित करना, शिक्षा का स्तर एक विकसित करना। और फिर तीसरा स्तर प्रशिक्षण देना। अब अगर हम बात प्रशिक्षण की करते हैं तो ये वो स्तर है जो कई भागों में बढ़ जाता है। अलग-अलग फील्ड के जो लोग होते हैं उनको अलग-अलग स्तर पर अलग-अलग तरह से प्रशिक्षण दिया जा सकता है। तो किसी एक स्तर को लेकर चलना या किसी एक विधि को लेकर चलना सभी के लिए ज़रूरी हो ऐसा नहीं हो सकता है। तो ये तो रही स्तर की बात। अब अगर हम बात करें कि मानव पूंजी निर्माण की अवधारणा क्या है, किन-किन अवधारणाओं पर यह आधारित है, तो सबसे पहले इसकी अवधारणा है कि मानव पूंजी निर्माण के योग्य व्यक्तियों की खोज करना। सबसे पहले तो ये देखना कि किस व्यक्ति में कौन सी क्षमता है। जैसे हमने पहले बात कही कि पहचानना पहले उनकी दक्षता को। बहुत से व्यक्ति ऐसे होते हैं, आप अपने आसपास भी देखे होंगे, जो बहुत अच्छी पेंटिंग कर लेते हैं। कई लोगों को आप देखे होंगे समुद्र किनारे रेत पर वो बहुत अच्छी कलाकारी कर लेते हैं, लेकिन कई बार उनको वैसा प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता है। हम टीवी सीरियल्स में बहुत सारे डांस के प्रोग्राम देखते हैं, सिंगिंग के प्रोग्राम देखते हैं। हम देखते हैं कि बड़े-बड़े जो सिटीज़ है, मेट्रो सिटीज़ है, वहाँ से जो बच्चे आते हैं, छोटे-छोटे बच्चे बहुत अच्छे तरह से अपनी कला का प्रदर्शन करते हैं। लेकिन अगर हम इंटीरियर जगह पे अंदर कहीं गांव में देखें तो उससे भी कहीं प्रतिभाशाली बच्चे होते हैं, लेकिन उनको सही प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता है, इसलिए वो अपनी कला का प्रदर्शन वहाँ पर नहीं कर पाते हैं। तो सबसे पहले तो दक्षता को पहचानना, योग्यता को पहचानना, हमको खुद पहचानना है कि हमारे अंदर क्या क्वालिटी है, कौन सी क्वालिटी है, और उसके बाद उसको उभारना। लेकिन पहला स्टेप तो यही होगा कि अपने आप को हमको पहचानना है। दूसरा स्टेप होगा कि संख्या में वृद्धि करना। जिस क्षेत्र को लेकर हम प्रशिक्षण की बात कर रहे हैं वहाँ पर जितने लोग हैं, हो सकता है कि उससे ज़्यादा और लोग अगर ढूंढा जाए, उनकी योग्यता को पहचाना जाए, क्षमता को पहचाना जाए तो मिल जाए। तो प्रयास करते रहना कि उनकी संख्या में वृद्धि की जा सके। वैसे ही अनुभव और योग्यता, क्षमता, कार्य क्षमता को परखना, जैसे कि हमने फर्स्ट पॉइंट में बात की कि उनकी योग्यता क्या है। पहले तो ये देखना है कि जिनको हम प्रशिक्षित करने जा रहे हैं उनकी योग्यता क्या है, योग्यता के अनुरूप उनको प्रशिक्षण देना। फिर क्षमता कितनी है उनकी, जैसे हमने पहले बात कही कि एक ट्वेल्थ का स्टूडेंट है और एक एमबीए का स्टूडेंट है, प्रबंधकीय कार्य दोनों से करवाना है, लेकिन क्षमता कहीं ना कहीं दोनों की अलग होगी, आयु के अनुरूप, योग्यता के अनुरूप उनकी जो क्षमताएं होंगी वो अलग-अलग होंगी। तो क्षमता को परखना, फिर उनकी दक्षता को परखना कि वो किस कार्य को बहुत अच्छे से कर पा रहे हैं, मैनेजमेंट का कार्य बहुत अच्छे से कर पा रहे हैं, ये हो सकता है कि मार्केटिंग का कार्य बहुत अच्छे से कर पा रहे हैं, या ये हो सकता है कि वो प्रोडक्शन में कहीं बहुत अच्छा काम कर पाए। तो किस फील्ड में उनको महारत हासिल है, कौन से कार्य वो बहुत अच्छे से कर पाएंगे अगर हम उनको और ज़्यादा प्रशिक्षित कर दें तो। तो इस बात को समझना है। उसके बाद ये देखना है कि विकास के जो आवश्यक कदम होते हैं, यानी अब जब हमने उनकी योग्यता को परख ली, उनको ढूंढ लिया, उनकी संख्या में वृद्धि कर ली, तो अब हमको देखना है कि अब इनके अंदर हमको विकास करना है, कौशल का निर्माण करना है और इनको हमको अपडेट करना है, ओवरऑल हमको मानव पूंजी का निर्माण करना है। तो अब वो स्टेप कौन से होंगे जिसके अकॉर्डिंग हम इनमें मानव पूंजी का निर्माण करेंगे। तो इन अवधारणाओं को ध्यान में रखते हुए हमको मानव पूंजी का निर्माण करना है। कई बार हमारे मन में ये बात आती है कि मानव पूंजी और मानव पूंजी का विकास क्या दोनों एक ही चीजें हैं? सुनने में लगभग एक सी लगती है, लेकिन फिर भी इसमें काफी अंतर है। आइए इनके अंतर पर एक नजर डालें। यहाँ हम देखते हैं कि जो मानव पूंजी होती है, कुल मिलाकर मानव पूंजी जो होती है वो लक्ष्य प्राप्ति का साधन होती है, यानी उस मानव जो व्यक्ति होता है उसको लेकर हम अपने लक्ष्य प्राप्ति की ओर आगे बढ़ते हैं। और जब हम बात करते हैं मानव पूंजी के विकास की, तो अपने आप में लक्ष्य होता है ये, मतलब हमारा लक्ष्य क्या होता है कि ये जो मानव पूंजी है इसका हमको विकास करना है। तो यहाँ पर मानव पूंजी और मानव पूंजी के विकास में अंतर लक्ष्य के आधार पर हम कर सकते हैं। दूसरी जब हम बात करते हैं तो हम देखते हैं कि मानव पूंजी से श्रम की जो उत्पादकता होती है उसमें वृद्धि होती है। मानव, क्योंकि हमने देखा कि पांचों जो साधन है घूम फिर के मानव इसमें नियोजित है, तो यही एक ऐसी, एक ऐसा बिंदु, एक ऐसा तत्व है जो पूरे के पूंजी, पूरे उत्पादकता कार्य में वो सहयोग करता है। और बात अगर हम करें मानव पूंजी के विकास की, तो इससे जब मानव पूंजी का विकास हो जाता है तो एक तो वो उत्पादन तो करता ही है, लेकिन पहले की अपेक्षा अब उत्पादन में सुधार आता है, अब गुणवत्ता में सुधार आती है। तो ये अंतर कहा जा सकता है। तीसरा हम कह सकते हैं कि मानव पूंजी का जो क्षेत्र होता है वो सीमित होता है, केवल हम दर्शा सकते हैं कि ये मानव पूंजी है, लेकिन मानव पूंजी विकास का जो क्षेत्र होता है वो काफ़ी विस्तृत होता है। अब तक पूरे अध्याय में हमने जिन जिन बिंदुओं का अध्ययन किया वो सारे बिंदु कब कई बार हमको दक्षता, उनकी योग्यता को पहचानना, फिर उनमें विकास करना, उनको प्रशिक्षित करना, ये सारी चीज़ें मानव पूंजी के विकास के अंतर्गत आती हैं। तो देखा जाए तो इसका जो क्षेत्र है मानव पूंजी के विकास का वो काफ़ी विस्तृत है, जबकि सिर्फ मानव पूंजी की हम बात करें तो एक ऐसा तत्व है जिसको आधार लेकर, जिसको साथ में लेकर हमको काम करना है, तो उसका क्षेत्र जो है वो सीमित होता है।
चौथा अंतर हम देखें तो मानव पूंजी जो है वो एक परिणाम है। जब विकसित हो जाती है मानव के अंदर उसकी योग्यताएँ, दक्षताएँ, क्षमताएँ, तो वो मानव पूंजी बन जाता है। जबकि मानव पूंजी का विकास अगर हम बोले तो वो एक प्रक्रिया है, प्रोसेस है। विकास करना, स्टेप बाय स्टेप सुधार लाना और मानव पूंजी का निर्माण करने के लिए स्टेप बाय स्टेप चलना, तो हम ये कह सकते हैं कि मानव पूंजी का विकास शब्द का जब हम प्रयोग करते हैं तो वो एक प्रक्रिया के रूप में हमारे सामने आती है। अब अगर हम बात करें मानव पूंजी और वास्तविक पूंजी, जिसे हम भौतिक पूंजी कहते हैं, इन दोनों में क्या अंतर, अंतर है? तो एक नज़र से अगर हम देखें तो अंतर तो हमको समझ में आ जाता है, क्योंकि पिछले अध्यायों में हमने भौतिक पूंजी के बारे में काफ़ी कुछ जाना। अकाउंटेंसी जब हम पढ़ते हैं अपने कॉमर्स के अंतर्गत तो वहाँ पर भी हम देखते हैं कि पूंजी क्या है, कैपिटल क्या है, किस तरह से वो जो राशि होती है, स्थायी संपत्तियाँ जो होती हैं, किस तरह से वो पूरी की पूरी उत्पादन कार्य में सहयोग देती है भौतिक रूप में। अब अगर हम कुछ बिंदुओं के आधार पर मानव पूंजी और भौतिक पूंजी एक दूसरे से दोनों को अलग करें तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखते हैं कि मानव पूंजी जो है वो अदृश्य है, मानव तो दृश्य है। अगर 10 लोग एक साथ एक रो में खड़े हैं तो आप उनको देख के नहीं बता सकते कि किस व्यक्ति के अंदर प्रबंधकीय दक्षता है, किस व्यक्ति के अंतर्गत मार्केटिंग की दक्षता है, किसके अंतर्गत प्रोडक्शन स्पेशल की दक्षता है। हम केवल मानव को पहचान सकते हैं, उसके अंदर की दक्षता जो है, उसके अंदर जो पूंजी है उसको हम नहीं पहचान सकते। तो हम ये कह सकते हैं कि मानव पूंजी जो है वो अदृश्य है, लेकिन भौतिक पूंजी जो है वो दृश्य है। हम ये कह सकते हैं अगर कोई एसेट्स है तो हम ये कह सकते हैं कि ये मशीन है, ये मोटर व्हीकल है, या जो हमारी भवन है, बिल्डिंग है, उनको हम उनके नाम से जान सकते हैं, तो वो दृश्य होती है। दूसरा एक अंतर हम कह सकते हैं कि जो अदृश्य है, क्योंकि मानव पूंजी है अदृश्य है, तो उसकी पूंजी को बेचा या खरीदा नहीं जा सकता। कैसे हम एक मैनेजमेंट की योग्यता रखने वाले व्यक्ति का जो उसकी योग्यता है उसको बेच दे, पैसा ले ले, तो क्या वो टेक्निकल व्यक्ति के अंदर उसके मैनेजमेंट के गुण ट्रांसफ़र हो जाएँगे? नहीं हो पाएँगे जब तक कि हम उसको नए सिरे से फिर से प्रशिक्षित ना करें। लेकिन भौतिक पूंजी को हम बेच सकते हैं। अगर हमारे पास कोई शेयर है, डिबेंचर है, बॉन्ड्स है, कोई एसेट्स है, फिक्स एसेट, तो हम उसको आसानी से हस्तांतरित कर सकते हैं, बेच सकते हैं। वैसे ही तीसरा डिफरेंस ये कहता है कि मानव पूंजी को उसके स्वामी से अलग नहीं किया जा सकता है, लेकिन भौतिक पूंजी को अलग किया जा सकता है। जैसे हमने बात की कि कोई व्यक्ति है, उसके अंदर अंदर टेक्निकल नॉलेज है, उसको बहुत अच्छा वो टेक्निकल नॉलेज है, एक इलेक्ट्रीशियन है मान लो, उसको इलेक्ट्रिक सामानों का बहुत अच्छा नॉलेज है, यानी मानव पूंजी के रूप में है, तो कैसे हम उसके नॉलेज को उस व्यक्ति से अलग कर सकते हैं? नहीं कर सकते। उस व्यक्ति के अंदर है वो नॉलेज।
लेकिन भौतिक संपत्ति, मान लीजिए किसी व्यक्ति के पास बहुत सारी भौतिक संपत्तियाँ हैं, जैसे उसके पास भवन है, बिल्डिंग है, मोटर व्हीकल है, कोई मशीनरी है, तो किसी संपत्ति को अगर हम बेच देते हैं तो वो अपने स्वामी से पृथक हो जाती है। तो यहाँ पर ये अंतर बताता है कि जो मानव पूंजी है उसको उसके स्वामी से पृथक नहीं कर सकते, लेकिन भौतिक पूंजी को उसके स्वामी से पृथक किया जा सकता है। इसी तरह एक अंतर हम ये भी देख सकते हैं कि मानव पूंजी जो है वो निजी और सामाजिक दोनों तरीके का लाभ दे सकता है। निजी यानी वो व्यक्ति पर्सनल भी अगर योग्य है, दक्ष है, तो वो अपने कार्य को भी बहुत अच्छे से कर पाता है और साथ में वो पब्लिक को अपनी सेवाएं दे पाता है, बदले में लाभ अर्जन कर पाता है। लेकिन अगर हम बात करें भौतिक पूंजी की, तो यहाँ पर निजी लाभ उत्पन्न होता है, यानी जिस व्यक्ति की वो पूंजी है सिर्फ वही व्यक्ति उससे लाभ प्राप्त कर पाता है, बाकी कोई सामाजिक लाभ उससे उत्पन्न नहीं हो पाता है। तो ये तो रही मानव पूंजी और भौतिक पूंजी में अंतर की बात।